Welcome everyone, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल cric11k में। दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे PKB वर्सेस यहाँ पर BI के बीच में होने वाले जो यहाँ पर ECS के स्पेन रिटर्न का आज के दिन का दूसरा मुकाबला खेला जाएगा। एक मुकाबला होगा छह बज के तीस मिनट पर और दूसरा मुकाबला खेला जाएगा आठ बज के तीस मिनट पर, यानी बैक टू बैक दो मुकाबले खेले जाने वाले हैं। इस मैच के अगर आप भी टीम बना रहे हो तो कौन कौन से खिलाड़ी इस मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी के साथ साथ कैप्टनसी वीसी किसको करके चलना है ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में, ट्रम्प कार्ड प्लेयर कौन सा रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए, बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगी, वो सभी चीजें चाहे रिकॉर्ड्स हो, हर एक इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देख के चलने वाला हूँ। बस आपको करना क्या है, इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, चीजों को समझना है और आप खुद से भी अपनी एक बेहतर टीम बना सकते हो। तो चलो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहला काम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को जाकर ज्वाइन करना है। रीजन क्या है ना, आफ्टर टॉस के बाद हो सकता है कोई बदलाव देखने को मिल जाए तो उनके स्टैट्स, कोई नया प्लेयर खेल जाए उनके स्टैट्स, रिकॉर्ड सब कुछ यहाँ पर दे देता हूँ। साथ ही साथ जो मेरी ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर आती है मैं आपको यहाँ पर सेंड कर देता हूँ। मेरी जो फाइनल टीम होगी मैं आपको यहाँ पर सेंड कर दूंगा, तो आप चाहें तो इस टीम से भी पैसे ला के अच्छी खासी विन कर सकते हैं। वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको जाना है, वहाँ पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा और साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। अब देखो स्टार्ट करते हैं, लेकिन टीम बनाने से पहले एक चीज आप जरूर ध्यान रखना है, मैच होगा PKB वर्सेस यहाँ पर BI के बीच में। वेन्यू यानी स्टेडियम की बात करेंगे, माउंट जूस के ग्राउंड पर यह मुकाबला होगा बार्सिलोना यानी स्पेन में। ये एक बैटिंग पिच है जहां पर बल्लेबाजी बहुत शानदार हो रही है, अच्छे खासे रन्स बन रहे हैं, फास्ट गेंदबाज विकेट निकालते हैं क्योंकि आर्टिफिशियल पिच है, एक मैट बिछी रहती है उस पर ये मैचेस होते हैं। एवरेज स्कोर की बात करेंगे 136, 120 से लेकर 160 की उम्मीद करना। वैसे तो 200 का भी आंकड़ा यहाँ पर पार हो चुका है, बट इतने स्कोर की आप उम्मीद करना 120 से लेकर ना 160 के बीच में आपको रेगुलर स्कोर देखने को मिल सकता है। अब मैंने ऐसा क्यों बोला भाई फास्ट गेंदबाज विकेट निकालते हैं, क्योंकि ये आर्टिफिशियल पिच है और स्पिनर उतना खेलते भी नहीं है और उतनी स्पिन होती भी नहीं है, ठीक है। पांच मुकाबले में आखिरी के पांच मुकाबले खेले गए सेम पिच पर, जहां पर पांच मुकाबले में 44 विकेट गिरे, उनतालीस विकेट निकाले फास्ट गेंदबाजों ने, स्पिनर ने केवल पांच विकेट निकाले। तो ये ध्यान देना भाई, स्पिनर बहुत कम विकेट निकालते हैं। अब देखो बात कर लेते हैं अपनी पहले टीम BI की टीम की बैटिंग ऑर्डर के बारे में। अब देखो बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो बैटिंग ऑर्डर को देखेंगे, साथ में हम ये भी जानेंगे भाई कितने बॉलिंग ऑप्शंस हैं। दस ओवर का ही मुकाबला है, दो दो ओवर की पूरी बॉलिंग कौन करके देगा। तो बात कर लेते हैं BI की तरफ से एन रोनाल्ड ओपन करेंगे अली ओजामा के साथ में, नंबर तीन पर आएंगे विकेट कीपर बल्लेबाज उमर राजी, नंबर चार पर जेम्स मेटली जो कि प्योर ऑलराउंडर का रोल निभाते हैं, बल्लेबाजी हो चाहे गेंदबाजी आपको दोनों करके देंगे। श्रीराम भोसाले इनके ऑलराउंडर नंबर पांच पर खेलेंगे, जेड दिलदार प्योर बॉलर हैं बट बैटिंग भी कर लेते हैं। एस इंदौरे ऑलराउंडर रोल निभाएंगे, नंबर सात पर खेलेंगे, बॉलिंग दो ओवर की करेंगे, विशेष गज्जार रहेंगे, के नवाज रहेंगे, जे वोंग रहेंगे, इसके अलावा के रोनाल्ड। यहाँ पर ये इनकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना, यही इनका बैटिंग ऑर्डर रहेगा। अब देखो इनकी टीम से ना कौन कौन से खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेकिन उससे पहले कौन कितने ओवर की बॉलिंग करके देता है। तो इनकी टीम से ना एस इंदौरे पूरे दो ओवर की बॉलिंग, विशेष गज्जार पूरे दो ओवर की बॉलिंग, जेड दिलदार पूरे दो ओवर की बॉलिंग, जेम्स मेटली पूरे दो ओवर की बॉलिंग और एस भोसाल, श्रीराम भोसाले, इसके अलावा यहाँ पर जो डोनाल्ड है आपको एक एक ओवर की बॉलिंग करके देंगे। तो ये इनके बॉलिंग ऑप्शंस रहने वाले हैं।
अब इनकी टीम की तरफ से कौन कौन से खिलाड़ी इंपॉर्टेंट आप मान सकते हो, अली ओजामा, उमर राजी, जेम्स मेटली, श्रीराम भोसाले, जेड दिलदार, ये इनके मस्ट पिक प्लेयर। विशेष गद्दार को अपनी टीम में आप जगह देके चल सकते हो ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग में। बात कर लेते हैं आगे प्लेयर वाइज स्टैट्स। अगर आपको इनके हर एक खिलाड़ी का रिकॉर्ड देखना है तो कैसे देखना है। ए रोनाल्ड 10 मुकाबले खेले, अभी तक 105 रन का स्कोर किया 10 की एवरेज से। यही बात कर लेते हैं अली ओजामा, बैटिंग से इन्होंने 7 मैचेस खेले, यहाँ पर एक रन का स्कोर किया, सैंतालीस का एवरेज स्कोर रहेगा। उमर राजी की बात करेंगे, विकेट कीपर है, 17 मैचेस खेले, जहाँ पर 200 रन का स्कोर किया 15 की एवरेज से। आगे बात कर लेते हैं किसी ऑलराउंडर का रिकॉर्ड देखना है कैसे देखना है। जेम्स ब्रैडली जो कि अच्छे खासे प्योर ऑलराउंडर हैं, बैटिंग से उन्होंने 27 मैचेस खेले जहां पर 148 रन का स्कोर किया 11 के एवरेज से और 27 मैचेस में 12 विकेट निकाल रखा है। तो इस तरीके से आपको रिकॉर्ड देखते चलना है। हर एक खिलाड़ी का आप रिकॉर्ड देख लीजिए, हर एक खिलाड़ी का रिकॉर्ड मैं नहीं बताऊंगा वरना वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी और आप काफ़ी बोर हो जाओगे। तो आप लोग रिकॉर्ड देख लेना, मैं यहाँ पर स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ। बात कर लेते हैं अपनी दूसरी टीम पीकेबी की टीम की। अब देखो पीकेबी की टीम की बैटिंग ऑर्डर को जानते हैं, सेम लाइक बॉलिंग ऑप्शंस को जानेंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर को जानेंगे। जब हम आगे dream11 पे टीम बनाएंगे ना तो वहां सारे आपके डाउट क्लियर कर दूंगा, कौन से प्लेयर को लेना है, कौन से प्लेयर को ड्रॉप करना है। लेकिन उससे पहले आप इंफॉर्मेशन देखो। पीकेबी की तरफ से बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो डब्ल्यू अब्बास ओपन करेंगे एम इकबाल के साथ में। नंबर 3 पर आएंगे आर उल्लाह, नंबर 4 पर कम, कमरान राजा, नंबर 5 पर मौजम रसूल, नंबर 6 पर आमिर हमजा। आमिर हमजा कभी कभार ओपन भी कर जाते हैं, ठीक है। यहीं पर बात करें कभी कभार ना देखो, या तो आमिर हमजा को ओपन कराया जाता है, कभी कभार के राजा भी ओपन कर चुके हैं। तो ओपन कर जाएं तो कंफ्यूज मत होना। आफ्टर टॉस के बाद टेलीग्राम पर सारी चीज़ें अपडेट कर दूंगा, किसको ओपनर दिखाया जा रहा है, थोड़ा बहुत बदलाव होगा तो टेलीग्राम से जुड़ जाना। इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको लिंक दे दिया है, फायदा होगा, जुड़ के रहना। रोहित राणा आएंगे नंबर 7 पर, नंबर 8 पर आएंगे आदिल आरिफ, टी इकबाल रहेंगे, एस उमर विकेट पर, एस शहबाज अहमद आपको देखने को मिलेंगे। तो ये इनकी पॉसिबल प्लेइंग बैटिंग ऑर्डर रहने वाली है। अब इनकी टीम मजबूत है और इनकी team most of the time allrounder ही खेल रहे हैं। अब इनकी टीम से बात करेंगे कौन कितने ओवर की बॉलिंग करेगा। डब्ल्यू अब्बास के 2 ओवर कंफर्म रहते हैं, कमरान राजा के 2 ओवर कंफर्म रहते हैं। इसके अलावा आपको दिखेंगे यहाँ पर तनवीर टी इकबाल, एम रसूल, ठीक है, उसके अलावा आदिल आरिफ, सजाद अहमद और एम इकबाल। वैसे देखा जाए तो ये प्रॉपर इनके 6 बॉलर हैं जो कि अच्छे खासे 10 ओवर की बॉलिंग करेंगे, आपस में बांटेंगे, प्योर कंफर्म रहेगा डब्ल्यू अब्बास का, और किसी का कंफर्म नहीं है कौन कितने ओवर की बॉलिंग करेगा। एम इकबाल कभी कभार ही बॉलिंग करते हैं, तो आप ये मान सकते हो कि ये 6 बॉलर आपको 10 ओवर की बॉलिंग आपस में बांटते नजर आने वाले हैं, ठीक है। अब देखो इनकी प्लेयर के रिकॉर्ड देखने हैं आपको कैसे देखना है। तो डब्ल्यू अब्बास बैटिंग से 29 मैचेस खेले जहां पर 926 रन 42 का एवरेज स्कोर रहेगा, कैप्टनसी वीसी का बेहतर चॉइस। 27 मैचेस में बॉलिंग किया, 30 विकेट निकाले 46 ओवर की बॉलिंग करते हुए। तो इस तरीके से आप हर एक खिलाड़ी का रिकॉर्ड देख लेना, हर एक खिलाड़ी का मैं रिकॉर्ड नहीं दिखाने वाला। यहाँ पर मैं स्क्रॉल कर देता हूँ, मैं पढ़ के नहीं सुनाऊंगा, आप यहाँ पर जरूर देख लीजिएगा। स्क्रॉल कर देता हूँ मैं धीरे धीरे ताकि आप क्लियरली देख पाओ, और वीडियो को रोक करके भी पॉज करके भी आप देख सकते हो। अब आगे बात कर लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम, कौन कौन से खिलाड़ी को लेना है, कौन सी सिचुएशन में इंपॉर्टेंट रहेंगे, कौन से खिलाड़ी को ड्रॉप करना है, आइए देख लेते हैं।
अब देखो बात कर लेते हैं टीम सिलेक्शन की। देखो मैं विकेट कीपर सेक्शन से स्टार्ट करता हूं, then batting section, allrounder section and bowling section. एक एक खिलाड़ी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा। आखिर में कौन से प्लेयर को किस सिचुएशन में अपने टीम में ट्राई करना है, स्मॉल लीग में किसको लेना है, ग्रैंड लीग की टीम में किसको लेना है, वो सभी चीज़ें आप बस लास्ट तक वीडियो को देखते जाओ, चीज़ों को समझो। पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में दिखेंगे युवराजी, जो कि नंबर तीन पर खेलते हैं, साथ में विकेट कीपिंग करते हैं। अब विकेट कीपर है, नंबर तीन पर खेल रहे हैं तो अच्छी स्कोरिंग भी कर रहे हैं और स्टंपिंग कैचिंग के पॉइंट मिलते हैं। एक कैच पकड़ेंगे आठ पॉइंट मिल जाएंगे, एक स्टंपिंग कर देते हैं तो बारह पॉइंट मिल जाते हैं, और बीस का भी स्कोर कर देंगे ना तो आपको तीस पैंतीस पॉइंट आराम से दे जाएंगे। तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेके चल रहा हूँ। आमिर हमजा, देखो अगर ऐसा मेंशन ओपनिंग होंगे तो अच्छे हैं प्लेयर, बहुत तगड़े हिटर हैं, लेके चल सकते हैं। लेकिन अगर नंबर छः पर खेलेंगे अपने टीम से मैं ड्रॉप करूंगा, क्योंकि बीआई की टीम उतना स्कोर करती नहीं है, ठीक है। सौ के अंदर में सिमट जाती है, सौ एक सौ दस के अंदर में, तो यहाँ पर आमिर हमजा की जरूरत नहीं पड़ेगी नंबर छः तक। ऊपर के बल्लेबाज जो कि डब्ल्यू अब्बास, आप देखोगे बहुत अच्छी स्कोरिंग करते हैं, अकेले ही दम रखते हैं मैच को जिताने का। तो अभी के लिए हम अपनी टीम में रिकमेंड नहीं करूंगा, जब ओपन मेंशन होंगे टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म कर दूंगा, उस केस में अपने टीम में हम शामिल कर सकते हैं। रनआउट की बात करेंगे, देखो एज ओपन किया, दस मुकाबले खेले, ओपनिंग करते हुए कुछ खास नहीं किया, दस के एवरेज से बना रखा है रन, एक मुकाबले अच्छा खेला था, सिक्सटी एट की पारी आई थी, तो पॉइंट आपको देखने को मिल रहा है, वरना फ्लॉप ही रहे। आर उल्ला एज ओपन कर रहे थे तो अच्छे प्लेयर थे, बट अभी के लिए नंबर तीन पर दिखाया जा रहा था, लास्ट मुकाबले नंबर तीन पर खेले, उतना मौका नहीं मिल रहा है इनको। फिर सेम चीज़ वही होती है कि ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करो, जब इनकी टीम पहले बैटिंग कर जाती है मौका मिल सकता है, अपॉर्चुनिटी रहेगी नंबर तीन पर तो स्कोरिंग कर सकते हैं। उमर उतना कुछ खास रहेंगे नहीं, विकेट कीपिंग करते हैं। तो देखो यहाँ से ना स्मॉल लीग की टीम जब एज ओपनिंग करे आमिर हमजा को ट्राई करो, या फिर पहले बैटिंग करेंगी टीम तो ट्राई कर सकते हो, बैटिंग आने का मौका जब पहले बैटिंग करेंगे तो ही मिलेगा। और चेजिंग करेगी टीम तो हो सकता है बीआई का टीम, बीआई की टीम स्कोर बहुत कम करे तो आमिर हमजा को मौका ही ना मिले, तो उस केस में मैंने अपने टीम से ड्रॉप किया और इन दोनों को ग्रैंड लीग की टीम में आप ट्राई करना। बैटिंग में बात करेंगे, बैटिंग में मैंने अपने टीम में जगह दिया के राजा को, कभी भी बॉलिंग कर सकते हैं दो ओवर की, और कभी भी आपको टॉप ऑर्डर बल्लेबाजी करने आ जाते हैं। एम इकबाल ओपनर बल्लेबाज, चौवालीस का इनका एवरेज स्कोर है, चौवालीस का इनका एवरेज स्कोर है, इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेके चल रहा हूँ। बॉलिंग भी पार्ट टाइम करते हैं, लास्ट के दो मुकाबले बॉलिंग किए थे, उससे पहले कभी बॉलिंग नहीं किए, लेकिन लास्ट मुकाबले उससे पहले मुकाबले बॉलिंग किए, तो यहाँ पर ध्यान देना भाई बॉलिंग कर सकते हैं। अली ओसामा एक ओपनर बल्लेबाज हैं, पूरे सीजन नंबर छः पर खेले हैं, तो उतना कुछ खास इनका देखने को नहीं मिला, बट एवरेज बहुत तगड़ा है, चौवालीस का इनका भी एवरेज स्कोर है, हिटर तगड़े, लास्ट मुकाबले अच्छा स्कोरिंग किया था, रख के चल रहा हूँ। अगर ओपन कर रहे हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, नंबर छः पर खेलेंगे तो डिमोट डिमोट किए जाएंगे तो ड्रॉप कर देंगे। तो अभी के लिए तीन को अपनी टीम में शामिल किया। नीचे अदर कोई ऑप्शन रहेगा नहीं, जेवंग नंबर सात पर खेलते हैं उतना मौका मिलता नहीं है, तो अभी के लिए बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। डब्ल्यू अब्बास, जेम्स बेटली, और यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, कैप्टन सीबीसी के बेहतर चॉइस, दोनों को लेकर चलो। अब्बास ओपनिंग प्लस दो ओवर की बॉलिंग कंफर्म करते हैं, बल्लेबाज स्कोरिंग अच्छी कर लेते हैं, पॉइंट आप देख सकते हो। बैटली डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं, दसवां ओवर फेंकने आते हैं, विकेट मिल जाता है और नंबर चार पर खेलते भी हैं। श्रीराम भोसाले की बात करें, अपनी टीम में चाहो तो रख के चल सकते हो, अभी के लिए अपनी टीम में जगह नहीं बन पा रही है, इनके ओवर काटे जाते हैं, एक आध ओवर की ही बॉलिंग मिलती है, नंबर छः पर बैटिंग मिलती है, अभी के लिए अपनी टीम से ड्रॉप किया। प्लेयर बहुत तगड़े हैं, अच्छे हैं, बट कुछ खास इंपैक्ट इनका पूरे सीजन देखने को नहीं मिला है। ठीक बात, दो ओवर की बॉलिंग कंफर्म रहेगी और इनकी टीम मजबूत है, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है मैं डेफिनेटली इनको अपनी टीम में शामिल करके चलना चाहूँगा। फरीद खेल नहीं रहे, खेलेंगे तो एज ओपनिंग प्लस दो ओवर की बॉलिंग करते हैं, बट अभी के लिए खेल नहीं रहे।
मतलब एम रसूल की बात करेंगे, ये प्रॉपर नंबर चार के बल्लेबाज प्लस दो ओवर की बॉलिंग करते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, विकेट टेकर में से एक है, लेके चल रहा हूँ। आदिल आरिफ की बात करेंगे, खेलेंगे दो ओवर की प्योर बॉलिंग करेंगे, बॉलिंग बॉलिंग ऑलराउंडर है, नीचे खेलते हैं नंबर सात आठ तक, लेकिन बैटिंग उतनी मिलती नहीं है, बॉलिंग से उम्मीद करना चाहो तो दो ओवर की बॉलिंग करके देंगे, रख सकते हो। के नवाज बैटिंग का मौका नहीं मिलता। बात कर लेते हैं सिंदोरे की, दो ओवर की पूरी बॉलिंग करेंगे, अपने टीम में रख के चल सकते हो। और सिंदोरे ने देखो उतना कुछ खास तो नहीं किया, बट फिर भी चार मुकाबले खेले, दो विकेट निकाल रखा है, ठीक है। लेना चाहो तो दो ओवर की प्योर बॉलिंग करके देंगे, अपने टीम में रख सकते हो, बट यहाँ पर बी आई की टीम थोड़ी कमजोर नजर आ रही है, इस केस में हम अपनी टीम में जगह नहीं दे रहा हूँ, बट चाहो तो अपने टीम में रख के चल सकते हो। कई दफ़ा इनको प्रमोट भी किया गया है और एक मैच में इनको ओपन भी कराया गया था। तो अभी के लिए ये प्लेयर जो मैं अपनी टीम में रख के चलने वाला हूँ। आगे बात कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन से। बी आई की तरफ से विशेष गज्जार जो कि बैटिंग भी कर, कर जाते हैं आके नंबर छः तक, अपने टीम में शामिल किया, विकेट टेकर है, लास्ट मुकाबले विकेट निकाल के दिए, लेके चल रहा हूँ। रोहित राणा बैटिंग करने आए हैं ये भी टॉप ऑर्डर में, और रन भी किए हैं, बॉलिंग से विकेट भी निकाले, मतलब बहुत कम मैचेस में, पांच मैचेस में सात विकेट निकाल रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ जेड दिलदार, तीसरे ऑप्शन रहते हैं भाई जेड दिलदार, लेकिन बी आई की टीम थोड़ी कमजोर नजर आ रही है, तो मैं अपने टीम में सजेस्ट करूंगा कि एस अहमद को लेकर चलो। रीजन क्या है ना, पीकेबी की टीम अगर पहले बैटिंग कर जाती है तो आपको बता दूं एक सत्तर से अधिक का स्कोर खड़ा कर सकती है। अब एक सत्तर का अधिक स्कोर खड़ा कर देगी तो भाई एस अहमद को विकेट मिल जाएगा, तो अपने टीम में इनको लिया। लेकिन आप चाहो तो इनके प्लेस में जेड दिलदार एक विकेट टेकर बॉलर है और दो ओवर की बॉलिंग कंफर्म रहती है, कोई ओवर काट नहीं सकता, अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग भी करेंगे और साथ में अगर मौका मिल गया बैटिंग का तो बैटिंग से भी अच्छा स्कोरिंग कर लेते हैं, इन्होंने स्कोरिंग भी की है, बट अभी के लिए एस अहमद को लेके चल रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पर टीम बनती मेरी इस प्रकार से, यहाँ पर कैप्टनसी मैंने दिया डब्ल्यू अब्बास को, वीसी मैंने दिया जेम्स मेटली को, बेहतरीन ऑप्शन में से एक रहने वाले हैं। देखो मेरी स्मॉल लीग की ये टीम है, लेकिन मैंने आखिर में कौन से प्लेयर को क्यों लिया है और कौन से प्लेयर को अपनी टीम में कब किस कंडीशन पे आप चेंज कर सकते हो, वो सभी चीज़ें मैंने आपको समझाई है। विकेट कीपर सेक्शन में अमीर हमजा को हम कब लेंगे, ओपन करेंगे तो लेंगे, मेंशन होंगे तो। इसके अलावा आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो इसी स्मॉल लीग की टीम में आप बदलाव कर सकते हो, कैप्टनसी बिल्कुल फिक्स रख देना, प्लेयर्स का रोटेशन करना है। जैसे यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन से जेड दिलदार अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो एस अहमद अहमद को ड्रॉप करके, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। इसके अलावा विकेट कीपर सेक्शन में आपको कुछ प्लेयर जो मैंने आपको बताया उन पर बदलाव करना है, रोटेशन करना है, कैप्टनसी आपको बिल्कुल फिक्स रखना है। डब्ल्यू अब्बास वीसी के रूप में आप चाहो तो के रजा और आप चाहो तो यहाँ पर एम इकबाल जो कभी कभार बॉलिंग कर जाते हैं, ओपनिंग करते हैं, आप इनको वीसी कर सकते हो। तो इसी स्मॉल लीग की टीम में आपको दो तीन प्लेयर का हेर फेर करना है, आपको लगता है कोई प्लेयर नहीं चलेगा, ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन आप बना सकते हो। खासकर बोलूंगा ट्रम्प कार्ड के प्लेयर ग्रुप में जेड दिलदार को अपने टीम में ट्राई करना, यहाँ पर आमिर हमजा को अपने टीम में ट्राई करना और यहाँ से आर उल्लाह अपनी टीम में ट्राई करके चले जाना, ठीक है। ये मेरी स्मॉल लीग की एक डेमो टीम रहेगी, फाइनल टीम नहीं रहेगी। फाइनल टीम आपको मिलेगी मेरे भाई टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको दिया है, तो वहां से जरूर ज्वाइन कर लेना। फाइनल टीम आपको वहीं पर देखने को मिलेगी। साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आई हो, आपको लगता हो कुछ वीडियो में समझ में आया हो, अच्छी लगी हो, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, सपोर्ट दिखाना। चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे जब नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँ तो सबसे पहले आपको मिल जाए और सही तरीके से आप टीम बनाकर एक अच्छी विनिंग कर पाओ।